नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का, हमारे इस चैनल पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें. मित्रो धनिया का सीधा संबंध धन से होता है. धनिया हमारे घर में धन बरकत कराने में काफी एहम भूमिका निभाती है. कभी भी धनिया को बेकार में नहीं फेकना चाहिए. दिपावली और धन तेरस की राद धनिया के लिए छोटा सा उपाय आपको बना देगा माला माल धनवान बनना है तो ये वीडियो एक बार अपने फायदे के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा. वरना आपकी मर्जी बाद में आपको पच्चताना पढ़ेगा क्योंकि जो जानकारी होती है व्यर्थ नहीं जाती. हो सकता है छोटे से जानकारी आपके किस्मत सवर जाए क्योंकि कहा जाता है कि अब पच्चताय होत क्या जब चिरिया चुग गई खेत कभी घमंड ना कीजिए समय बड़ा बलवान कि ये रंग राजा कई निर्धन को धनवान क्योंकि मित्रो निर्धनता को धनवान बनाने में जो छोटे छोटे जानकारी है ये बिलकुल ही एहम भूमिका निभाती है समय बड़ा बलवान होता है अगर हो सकता अगर आज की में जो जानकारी बता दून की आपके निर्धनता मिटा दें गरी भी मिटा दें फिर बाद में आपको कभी भी पैसों की तकलीफ नहीं हो आप चाहते हैं कि मैं आपके हर कदम में मार्ग डर्शन करता हूँ गुरू की भाती मैं आपकी हमेशा हेल्प करता रहा हूँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मेरे साथ जुड़ सकते हैं कमेंट बॉक्स में जो भी परेशानी हैं जो भी समस्या से जूज रहे वह भी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं बिलकुल ही आपका मदद जरूर करूंगा, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबूत एवं साफ धनिया ले आना है चाहिए, धनिया होना चाहिए, साथ ही साबूत धनिया होना चाहिए, उसमें गंगाजल का थोड़ा सा छिलकाव कर देना है और मालक्ष्मी कुबेर जी भगवान गनेश जी की पूजा करने के बाद में उसको धनिया भेट स्वरूप भेट करना है और प्रार्थना करना है भगवान गनेश जी, भगवान कुबेर जी और मालक्ष्मी से ही मालक्ष्मी ह हमारे घर निर्धंता मिटाय द्वारा अपने घर में धन प्राप्त करने हे, तुए धनिया चोटा सा भेट करें. हमारे घर से निधन मिटाय काम करना, इसे घर के पूरे आपको बगेरा देना, इसे पूरे घर की छट पर फैला देना और यह प्रयोग आपको कब तक धनतेरस की रात में करना है, यह दिपावली की रात में करना दोनों में से कोई भी एक दिन में आपको करना है तो अच्छी तरह से आप अपने पूरे घर में आपकी जीतने भी घर है वहाँ छिलक सकते हैं छत पर भी पूरा छिलकाव करना है, इसके बाद सुबह होती है राद भर आपको छोड़ देना सुबह होते ही इस धनिया को आपको इसे बहते हुए जल में विसर्जित कर सकते हैं अब अगर खेती वगेरा आपके घर में कोई करते हैं आप खेती वगेरा करते हैं तो इसको आप लगा सकते हैं तो मित्रो इस उपाय से आपके घर में धन की बढ़ोतरी होगा आपके घर से निर्धनता मिटेंगे, जन जन्वांतर की गरीबी मिटेंगे, क्योंकि तीन महाशक्ती का कृपा प्राप्त होगा पहला महालक्ष्मी, दूसरे है कुबेर जी और तीसरा भगवान गनेश जी ये तीनों दिब्बे महाशक्ति आपके घर से निर्धनता मिटा देंगे, गरीबी मिटा देंगे, ये छोटे-छोटे टोटके हमें आगे बढ़ने में हमें सक्सेस करने में काफी मदद करते हैं देखे तो दीपावली का त्योहार है एक नबमवर को है और दीपावली के दिन खासकर लक्ष्मी जी, गनेश जी और कुबेर जी इनकी पूजा अर्चना जरूर करना चाहिए इस दिन मा लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए जितना ज्यादा हो सके जो तूने होते हैं, तोटके होते हैं इसका उप्योग कर सकते हैं दिवाली की रात कुछ उपाए को करते हैं, सही तरीके से उप्योग करते हैं तो मल लक्षमी स्थाय रूप से आपके घर में वास करें। धन की देवी घर में सदा के लिए आपके घर में वास कर जाती हैं जिससे आपके घर जो है हमेशा धन वैभव से परिपूर्ण बना रहता है विडियो में आगे बढ़ने से पहले जानकारी बताने से पहले विस्तृत एकदम विस्तार से जानकारी बताने से पहले सभी दोस्तों से गुजारिश करना चाहूंगा आज अपना कम से कम 10-12 मिनट का बहुमूले समय जरूर देना और कमेंट बॉक्स में जै माता लक्ष्मी जरूर लिखना आप हमारे वीडियो को देखने आप हमारे विवश नहीं आप हमारे दर्शक नहीं बलकि आप हमारे परिवार के हिस्से में कोई भी समस्याएं कोई भी प्रॉबलम है तो कमेंट बॉक्स में बिलकुल ही पूछे मदद की जाएगी हमारे चैनल के कमाई के पैसे अधिकतर गरीब एवम असहाई लोगों की सेवा में समर्पित होता है मैं जो टोटका बताऊंगा जरूर करना आपको बहुत ही ज्यादा लाब मिलेंगे तो दीपावली महालक्ष्मी को कच्चे चने की दाल जरूर अर्पित करना क्योंकि दोस्तों में ऐसा माना जाता जो कच्चे चने की दाल से मालक्ष्मी को अर्पित करने के बाद इस दाल को पीपल के पेड़ पर चड़ा करके आ जाते तो जीवन भर मालक्ष्मी की कृपा बनी रहती है इससे मा लक्ष्मी बहुत प्रसन होती है और आपको अन, धन एवं सभी प्रकार के अलोकिक सुख प्रदान करती है हमें जानते हैं धन तेरस की कुछ विशेश जानकारी धन तेरस का पर्व छोटी दिपावली से एक दिन पहले मनाया जाता है हिंदू पंचान के अनुसार कार्तिक माह की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथी को हम धन तेरस के नाम से जानते हैं इस दिन धनवंत्री देवी, लक्ष्मी जी और कुबेर देव की हम पूजा अर्चना करते हैं और इस दिन कोई भी सामान खरीडना बहुत ही जादा शुब माना जाता है धार्मिक मान्यता के अनुसार इस दिन जो भी चीजे खरीदते हैं जैसे की चल संपत्ती है अचल संपत्ती इसमें 13 गुना वृद्धी होती है इसलिए इसे धनतेरस बोला जाता 13 गुना वृद्धी होती है यही वजह है कि लोग इस दिन बरतन खरीदते हैं सोने चांदी खरीदते हैं वाहन खरीदे इस दिन जो भी चीजे खरीदते हैं उसने तेरा गुना ज्यादा बढ़ोतरी होता है। इससे काफी लंबे समय तक हो सकता है। तो धनतेरस दो हजार चौबीस में कब है। तो पंचांद के अनुसार इस साल धनतेरस 29 अक्टूबर 2024 पर्व धनतेरस के दिन धन के देवता कुबेर की पूजा की जाती है क्योंकि धनका कोशाद्यक्ष कुबेर महाराज को कहा जाता है। इस दिन सोना, चांदी, बरतन आदी जो खरीद सकते हैं। चलिए इस वीडियो में जानते हैं दिपावली से पहले घर से कौन सी पाच ऐसे वस्तू है। जैसे घर से बाहर निकाल देना चाहिए, नहीं तो मालक्ष्मी आपके घर में प्रवेश नहीं करेंगे। मैं क्योंकि हर वीडियो में बता चुका मालक्ष्मी धनतेरस और दिपावली दिन प्रत्येक मनुष्य के द्वार में जाती मालक्ष्मी और उसकी बहन को लक्ष्मी। अगर अभी घर में पवित्र वातावरन सुगंदित आपने धूब जला करके रखे, आपने अपने घर में गंगाजल का छिलकाव करके रखे तो बिना पूछे मालक्ष्मी आपके घर में प्रवेश कर जाती है, जिसे घर में लक्ष्मी प्रवेश कर जाए, फिर ऐसा घर मे कमी नहीं होती और जीज घर में कूदे हैं। करकट है, गंधगी चीजे से घर में उनकी बहन को लक्ष्मी प्रवेश कर जाते प्रवेश कर जाये तो उनके साथ में दुख, दरिद्रता उनके पीछे पीछे आती है। चलिए इस वीडियो में ऐसी कौन सी पाँच, ऐसी चीज जिससे हमें दीपावली से पहले अपने घर से बाहर फेक देना चाहिए तो पहला है तूटे बर्तन या फिर स्टील है, प्लास्टिक है, तामबे के बर्तन है, ये स्टोरूम में रखते है शास्त्रों के अनुसार दीपावली पर तूटे हुए बर्तन घर में रखना शुब नहीं माना जाता है इन्हें आप बेच दे या फिर कहीं पर फेक दे क्योंकि तूटे हुए जो चीज है नकारात्मक्ता का प्रतीक माना जाता है दूसरे सामगरी है, रुकी हुई घरी दीपावली के पर्व में जीवन में दिखे खुशिया आती है दिवाली अच्छे समय ले करके आती है, और जो बंद घरी होती है इसे दुरभाग्य का प्रतीक माना जाता है देखिये, हर व्यक्ती चाहता है उसका समय अच्छा हो, उनके साथ दे घरी जो है इससे समय का प्रतीक है और जिनके समय बंद हो, जिनके समय रुक गए हुए थे, तूटे हुए घरी है इससे बिलकुल ही घर में नकारात मकता, प्रभावती वास्तुदोश लाते हैं और जिसके घर में वास्तुदोश लग जाए फिर ऐसे घर की कभी भी तरक्की नहीं होती तो साफ सफाई के दोरान जो पुरानी घरी है, बिलकुल ही से आप दिवाली से पहले घर से बाहर हटा दी इस मालक्ष्मी नाराज होती है तीसरा चीज से नोट करके रखे इलेक्ट्रोनिक सामान दिपावली देखें जो रोश्नी का त्योहार माना जाता देखिए मालक्ष्मी वही निवास करती है जहां अंधेरा हो तो ऐसे में अगर आप घर की जो आपको लाइट बल्ब खराब है, बिलकुली हटा दीजिए या फिर उसे बनवा लीजिए और घर में अपने धंग से लेकिन अंधेरा स्थान मत रख देना और जहां पर आपके घर में अंधेरा वहाँ दीट से भी उसे प्रज्वलित करके प्रकाश मान बना दीजिए, क्योंकि जो दिपावली का त्योहार है इसे प्रकाश का त्योहार माना जाता है इसके बाद है फटे जूते चप्पल, अच्छा खाना और पहनना ये दिखे संपदा की निशानी मानी जाती है लेकिन अगर आप फटे पुराने जूते चप्पल अपने घर में रखते हैं तो शास्त्रों के अनुसार इसे अनुचित माना जाता है फटे कपडे हैं या नकारात्मक लाते हैं, मालक्ष्मी उनी पर अपनी क्रिपा बरसाते हैं जो लोग अच्छे रहते हैं, शुधवातावरन में रहते हैं, भरते भरते चीजों को पहनना शुरू करते हैं तो दरिद्रता की तरफ कभी भी मालक्ष्मी अपनी क्रिपा नहीं बरसाती तो दिपावली के दिन फटे जूते चपल है भरती सामगरी बिलकुल ही घर में यूज ना करे और एक बात का विशेश ध्यान रखना घर के मुख्यद्वार पर जूते चपल दिपावली के दिन मत रखना क्योंकि की मालक्ष्मी स्वयम मालक्ष्मी उस घर में निवास करती है जिसे घर में जूते चपल घर के मुख्यद् नहीं करती तो कदापी आप जो है दिपावली के दिन या फिर धन तेरस के दिन अपने घर के मुखेदवार पर फटे जूते चपल बिलकुल मत रखना अन्यता आपके घर में मालक्ष्मी नहीं आएंगी उसके बाद है खंडित मूर्ती देवी देवताओं की खंडित मूर्ती घर में पूजा नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे वास्तु दोश बढ़ता है हो सके तो आप ही से जल में प्रवाहित कर दीजिए और दिपावली अगर आप इन्हें साफ सफाई करें तो किसी पवित्र धारा जो ना इई है उसमें बाहर दे तो इसका क्या फाइदा होगा वीडियो को ध्यान से देखना और कमेंट बॉक्स में जै महालक्ष्मी नहीं लिखे तो जै महालक्ष्मी जरूर लिख देना एक साल तक मा लक्ष्मी की आपके उपर कृपा बने रहेंगे पूरे धन्तेरस आने तक मा लक्ष्मी की कृपा बने रहेंगे आपके घर में अंधन की बढ़ोतरी तेरह गुना बढ़ेगी तो धन्तेरस के दिन सोना, चांदी, आभुशन, बर्तन की खरीदारी करना बहुत ही शुब माना जाता है धन्तेरस के दिन इन चीजों को खरीदने से घर में लाने से खुशाली बनी रहती है साथ ही मालक्ष्मी की कृपा से आपके घर धन वैभव से बिलकुल ही परिपून बने रहते हैं अगर आप ये खरीदने में समर्थ नहीं है तो धन्तेरस के दिन सोना, चांदी के अलावा पीतल के बर्तन को भी जो आप खरीद करके अपने घर में ला सकते हैं धन्तेरस के दिन सोना, चांदी, आपूशन नहीं खरीद पाते तो इस दिन पीतल की वस्तु खरीद करला सकते हैं इसे भी मालक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है धन्तेरस के दिन चांदी का सिक्का खरीदना अत्यंत शुब माना जाता है मंगलकारी माना जाता है इस बात का विशेश ध्यान रखियेगा जो हमारे वीडियो को देखने दर्शक वीडियो को आधे बीच में छोड़ कर मत जाना अधूरे ज्यान हमेशा खतरनाक साबित होते यहाँ पर अच्छे अच्छे जानकारी आप सभी दर्शकों को मिलेंगे तो धन्तेरस के दिन चांदी का सिक्का खरीदना अत्यंत शुब माना जाता है मंगलकारी माना जाता है 600 से लेकर के 700 में आपको चांदी के सिक्के मिल जाएंगे इस दिन ऐसे चांदी की सिक्के खरीद ने जिस पर मा लक्ष्मी और भगवान गनेश जी का चित्र बना हो दिपावली दिन इसी के की पूजा करने के बाद अपनी तिजोरी में इस प्रकार के सिक्के को रख सकते ऐसा करने से घर में धन दौलत की कमी नहीं होती ऐसा कहा जाता है धन तेरस के दिन हो सके तो जाड़ू बिलकुल ही खरीद करके लाना चाहिए अत्यंत शुब माना जाता है दरसल हिंदू धर्म को मा लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है देखिए जो जाड़ू है मा लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है जो कच्रे होता इससे राहू का प्रतीक माना जाता है तो मा लक्ष्मी कच्रे रूपी राहूल को घर से बाहर रहती है अर्थात जो कच्रे से गरीब और निर्धनता की श्रेनी दिया गए हैं आप अपने घर में नए जाड़ू बिल्कुल ही खरीद करके आते है मा लक्ष्मी का वास होता है धन्तेरस के दिन जाड़ू खरीदने से ओमे सुख सम्रिद्धी का आगमन होता है साथ ही दरिद्रता दूर होती है आप माने या ना माने हमारे एक क्योंकि काफी लंबे समय से जाड़ू की सेवा किया पहुचेंगे जाड़ू की सेवा कैसे कर सके जाड़ू को मा लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है उन्होंने कहा साधक है कि लंबे समय तक जाड़ू की सेवा की और आज वह करोणपती बंचू के अर्थात कहने का मतलब है कि माता लक्ष्मी की कृपा से उनके घर में आना धन की ऐसे बढ़ोतरी हुई आप जिसकी आप कामना भी नहीं कर सके, कल्पना भी नहीं कर सकते धन्तेरस के दिन हो सके तो गोमती चक्र बिलकुल ही खरीद करके ला सकते पाच से ग्यारह की संख्या में गोमती चक्र खरीद करके लाए धन्तेरस या फिर दिपावली दिन ग्यारह गोमती चक्र की पूजा करें इसे लाल कपड़े में लपेट करके इसे आप अपनी तिजोरी में रख दीजिए इसे ऐसा मान्यता है इसे घर में संपन्नता आती है इसे आपके घर में अंधन की बढ़ोतरी होती है और धन तेरस के दिन श्री यंत्र खरीदना शुब माना जाता है, अब इसके पीछे कारण बता दो जो यंत्र होता है देवी देवताओं के प्रान होते है मैं हर दिन वीडियो में बताता आप सभी दर्शकों को जो देवी देवता जीस प्रकार के अत्यंत रहे थे जिनकी पूजा करते हैं उस देवी देवता के उस प्रकार के प्रान बसे होते हैं जो श्रीयंत्र है यह मालक्ष्मी का स्वरूप माने गए हैं तो श्रीयंत्र में मालक्ष्मी की प्रान बसते मालक्ष्मी की शक्ती बसते हैं इनको धणतेरस के दिन श्रीयंत्र खरीद करलाटे हैं या फिर धणतेरस से दिपावली की विधिय विधान से पूजा करते हैं。 पूजा करने के बाद आप अपने पूजन रूम में रखते हैं तो जब तक आप इनके दर्शन करते रहेंगे आपके घर परिवार के लोग इनके दर्शन करते रहेंगे तब तक आपके घर में धन की कमी नहीं होगा चोथा ही इनकी कृपा आपके घर में धन की बढ़ोतरी होगा कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होगा निरंतर इनके उर्जा से निरंतर इनकी कृपा से आपके घर में धन का प्रभाव होता रहेगा सभी प्रकार के लौकिक और अलौकिक आप कुछ सुखों की प्राप्ति होगा आईए इस वीडियो में विस्तार से बता दो इस वीडियो को देखने के बाद आपको अन्यव वीडियो देखने की जरूरत नहीं है तो परानिक शास्त के अनुसार दिपावली पर्व के पावन दिनों में हर व्यक्ति को सुबह ब्रह्म मुहूरत में उठकर स्नान करना चाहिए क्योंकि जो व्यक्ति दिपावली के दिन अधिक देर तक सोते हैं उन्हें मालक्ष्मी बिलकुल ही उनसे मालक्ष्मी हमेशा रूष्ट रहती है दिपावली की सुबह देर तक ना उठना क्योंकि यह जो दिन होता है लक्ष्मी प्राप्त करने का समय होता है इस दिन अगर अब आपको धन्वान बनना है, गुन्वान बने है, सौभाग्यवती बनना है, हर प्रकार के सुखों को भोगने है तो इस दिन जल उठी क्योंकि जो व्यक्ति समय के साथ चलते समय उन्हीं का साथ देता है तो बिलकुल ही आप समय के साथ में चले और दिपावली दिन विशे इस रूप से अपने माता-पिता और घर के बुजूर्गों का आदर अवश्य करें बिलकुल आप इनका अनादर मत करना मा लक्ष्मी कुपित होकर आप इनका आदर करते तो आपके घर से प्रस्थान कर देगी क्योंकि जो बुजूर्ग देवी देवताओं के अपमान करते तो मा लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है हो सके तो इस दिन सुबह उठकर के अपने माता-पिता का प्रनाम करें अपने बड़े बुजूर्गों का प्रनाम करें सदा मा लक्ष्मी को प्रसन रहेंगे और दीपावली दिन घर में गंदगी जैसे की कूड़ा करकर पड़े रहे ऐसे मा लक्ष्मी नाराज होती बिलकुल इस दिन आप जो साफ सफाई करके अपने घर का वतावरन पवित्र रख लेना जाड़ू की इस दिन पूजा कर लेना और इसे उत्तर दिशा में जरूर रखना उत्तर दिशा को देवताओं की दिशा कहा जाता है और जाड़ू को इस दिन पैर से मत लगने देना इससे मा लक्ष्मी नाराज होती है बिलकुल ही जाड़ू को अपने पैर मत लगने देना क्योंकि जाड़ू को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है और आप पैर से जारू को ढून रहे हैं तो जारू को नहीं बलकि आप मा लक्ष्मी को खुद रहे इसे मा लक्ष्मी को हो सकती है देखे तो लक्षमी माता है जितना जल्दी प्रसन होती है उतना जल्दी गुस्सा हो जाती इसलिए लक्षमी का स्वभाव चंचलता कही गई है माता लक्षमी कभी भी एक ही स्थान पर लंबे समय तक नहीं पढ़ती अगर आप इनका थोड़ा बहुत अनादर करे तो रूट हो जाए तो इतनी जल्दी प्रसन भी होती है तो आप जो जाड़ू बिलकुल ही जाड़ू कर अपना पैर मत रखना इसे अप शगुन माना जाता है आप लक्ष्मी को ठोकर मार जाड़ू को नहीं बलकी लक्ष्मी को ठोकर मारी और जो व्यक्ति लक्ष्मी को ठोकर मार दे लक्ष्मी को अपने घर से भगा दे फिर ऐसे में गरीब हो जाते है पौरानिक ग्रंथों में कहा गया है अंधेरा होने के बाद घर में जाड़ू इस दिन मत लगाना दिपावली दिन अंधेरा होने के पूर्वी घर में आपको बिल्कुल ही कुड़े, कच्रे, सबको साफ सफाई कर लेना जाड़ू नहीं लगाने और घर में किसी भी दिपावली के दिन घर के किसी भी कोने में अंधेरा मत होने देना बिल्कुल दिपक के प्रकाश से उस्थान को आप जो प्रकाशित कर सकते हैं लाइट लगा सके, अच्छे से बल्ब लगा सकते हैं इस दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए देखिए जो दीपावली है धनते रस है इस दिन कुछ ऐसे सामगरी है जिसे खरीदने से हमारे धर्म शास्त्रों में मना किया कि अगर आप इन सामगरी को खरीद कर लाते हैं तो यह आपके जीवन में दुर्भाग्य लाती जिस प्रकार कुछ सामगरी को खरीद कर लाते आपके घर में सौभाग्य लेकर आती है ऐसे सामगरी है जिसे खरीद करके लाने से घर में दुर्भाग्य लाते हैं दिपावली दिन स्टील के बर्तन और उससे बनी वस्तूओं की खरीद का क्या नहीं लाना चाहिए खरीदने से बचना च चाहिए लेकिन लोग जानकारी के अभाव में दिपावली दिन है या फिर धन तेरस के दिन स्टील से बने बरतन या फिर उससे बने कई जो वस्तू होती घर में खरीद कर लाते हैं। चाहिए लेकिन समय के साथ में लोग स्टील के बरतन लेने लगेंगे। स्टील के बरतन किसी कारणवश खरीद करके ला रहे हैं उसमें थोगा सा गेहू या चावल डाल दीजिए। उसके बाद आप जो खरीद कर ला सकते हैं तो जो राहू का दोश होता है वह दूर हो जाता है। इस बात का आप जो है विशेश ध्यान रखना। इस दिन काले रंग के कपड़े काली वस्तु को खरीदारी मत देखिए जो दीपावली के दिन होता है। काले रंग की कोई भी चीज आप घर में लाते हैं इससे राहू के शक्ती आ जाते हैं केतु की शक्ती आ जाते हैं। शनी की कुद्रिष्टी लग जाते हैं और ये सारे नीच ग्रह आपके घर में आ जाए तो आपके घर में कला एवं कलेश लेकर आते हैं। काली जो बिलकुल काले कलर की कोई वस्तू है। काली चीज है इन चीजों को लाने से बचना काले कलर किस दिन चपल भी घर में खरीद करके जूते हैं ये खरीद करके मत लाना। कई बार दीपावली के दिन कई जो बड़े बड़े समान हैं खरीद कर लाते हैं। लेकिन लोहे से बने जो जैसे की धारदार हथियार है जैसे की कैची है चाकू है या फिर धारदार हथियार कहे गए इन हथियारों को भी घर में खरीद करके लाने से बचना चाहिए इस दिन अगर आप धन 13 के दिन धनिया घर में खरीद कर लाते हैं और धनिया का छिलकाव थोगा सा इत्र डाल करके रात्रिकालीन साधे 8 के बाद में अगर आप अपने घर में पूरे माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए बीज मंत्र है श्री महा लक्ष्मी का ध्यान करते हु गर में धन की कमी कभी भी नहीं होगी। आपके घर अन्न धन से भरे रहेंगे। बाद में इस धनिया को आप किसी भूमी में जाकर क्या आप इसे लगा सकते हैं। अवली और धन्तेरस के दिन ये उपय अवश्य करें।